हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel PREPARATION Of VISUAL ART में। आज मैं आपको कुछ तकनीकों के बारे में बताने वाली हूँ, कुछ चित्रण तकनीकों के बारे में बताने वाली हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर अभी भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और रेड बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। ठीक है, तो तकनीक से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये आ गया आपका, ठीक है, ये मैं क्या कर रही हूँ, रंग की एक परत लगा रही हूँ। ठीक है, हम्म, तो सीधा परिभाषा की तरफ चलते हैं। रंग की एक परत लगाने के बाद, ठीक है, रंग की एक परत लगाने के पश्चात पेस्टल स्टिक से, अभी इसके सूखने का इंतजार करते हैं। ठीक है, तो अभी हमारा रेड कलर अच्छी तरह से सूख गया है कि तो आगे क्या था हमारी डेफिनेशन में, रंग की एक परत लगाने के पश्चात पेस्टल स्टिक से, ये मेरे पास पेस्टल स्टिक है, पेस्टल स्टिक से रंग की एक परत लगाने के बाद पेस्टल स्टिक से विविधता दर्शाना, पेस्टल स्टिक से विविधता दर्शाना, ठीक है, या कर्णवत कर्णवत संघात लगाकर पोत की रचना करना, ठीक है, कर्णवत संघात लगाकर पोत की रचना करना क्या कहलाता है, फैदरिंग। इसी को हम बोलते हैं फैदरिंग। ठीक है, तो फिर से एक बार दोहरा देती हूँ, रंग की एक परत लगाने के पश्चात पेस्टल स्टिक से कर्णवत संघात लगाकर पोत की रचना करते हुए विविधता दर्शाना फैदरिंग कहलाता है। तो ये है आपकी फैदरिंग की डेफिनेशन। ये बेसिक सी चीजें हैं, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन के आते हैं। ठीक है, वो सीधा डेफिनेशन पूछते हैं एग्जामिनर और पूछते हैं ये है क्या, तब आपको अच्छे से डेफिनेशन समझना है और फिर आपको बताना है कि ये चीज़ क्या है। ये है फैदरिंग। ठीक है, ठीक है, तो आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में। धन्यवाद।